लो बच्चो कैसे आप सभी बहुत अच्छे ना अब आपके सामने एक और सब्जी आई है कोई बताएगा कौन से सब्जी है केरेट को हिंदी में क्या कहते हैं अब आपकी सामने एक सब्जी की टौक्री है क्या है अलीशा आप बताएगी इससे गाजर कौन सी है वैरी गूड अलीशा ने किसको उठाया यह गाजर आपको किस कलर की दिखाई दे रही है और एंज कलर की और आपके सामनी जो बच्चा गाजर बन के आए वो गाजर किस कलर की है यहां से आपको समझ आया कि जो गाजर होती है वो तू कलर की होती है कितने कलर की होती है एक रेंड कलर और एक और एंज कलर अब आपके सामने जो बच्छा गाजर बन के आए है वो अपने बारे में कुछ लाइच बताएगा हेलो प्रेंट हेलो मैं हूँ गाजर मैं नारंगी रंग लारंगी पाई जाती हूँ मुझे खाने से आखों की रोश्णी तथा कून बढ़ता है उससे अचार हलवा भी बनाया जा सकता है बेरी गूद गाजर ने क्या बताया कि यो किपने कलर्स में पाई जाती है कौन कौन सा कलर फ towel और गाजर को खाने से क्या होता है आखोंई बाधते है और खून भी बढ़ता है जीक है क्या बढ़ता है जाती है सर्दियों के मोसम में पाई जाती है आप सभी को गाजर के हलवा पसंद है तो सर्दियों में सभी बच्चे गाजर कहलवा खाएंगे कैसा होते हैं गाजर कहलवा है तेस्टी मीठा मीठा होता है ना अब हम गाजर पर कवीता करेंगे सब चलिए अब हम कवीता बोलेंगे सभी बच्चे मेरे पीछे पीछे बोलेंगे ठीक है गाजर लालो नारंगी गाजर को खाने से गाजर को खाने से बढ़ता है खून गाजर ओ गाजर मीठे गाजर हम खाए गाजर रात ओर दिन गाजर ओ गाजर विठे गाजर सभी को पसंद आए गाजर कैसी होती है गाजर मीठी मीठी कैसी होती है कितने कलर्स में पाई जाती है कौन कौन से कलर्स सभी को याद रहेगा यह और गाजर कालवा कैसा लगता है सभी को मीठा मीठा और गाजर से सिर्फ फल्वा ही नहीं अचार भी बनाया जा सकता है सब्चे भी बनाया जा सकती है जो कि बहुत तेस्टी लगती है तो कि बहुत अचार रहते है वह जाती है और कौन से मौसल में पाई जाती है जातियों में अब पाई जाती है जातियों में थैंक यू